हेलो दोस्तों, the Rewas gallery में आप सबका स्वागत है। Chatrapati Shivaji Maharaj par nibandh। छत्रपति शिवाजी महाराज एक वीर व बुद्धिमान राजा और कुशल रणनीतिकार थे। उनका जन्म 19 फरवरी 1627 को शिवनेरी दुर्ग, पूना के मराठा परिवार में हुआ था। उनका पूरा नाम शिवाजी भोसले था। शिवाजी के पिता शाहजी भोसले एक शक्तिशाली सामंत और माता जीजाबाई असाधारण प्रतिभाशाली महिला थीं। उनके दादाजी कोंडादेव ने उन्हें सभी तरह की सामयिक युद्ध आदि विद्याओं में निपुण बनाया था। उनकी माता महान संत तुकाराम और समर्थ गुरु रामदास के प्रभाव से शिवाजी राष्ट्र प्रेमी, कर्तव्यपरायण एवं कर्मठ योद्धा बने। शिवाजी युद्ध की रणनीति बनाने में माहिर थे। उनकी समर युद्ध नीतियां जैसे गनिमी कावा अर्थात छोटे गुटों में शत्रु पर अचानक से हमला कर हराना आज भी सेनाएं युद्ध में इस्तेमाल करती हैं। उन्होंने गोलिक गोरिल्ला युद्ध रणनीति को प्रचलित किया। आक्रमणकारियों और समुद्री डाकुओं से कोंकण तट की रक्षा के लिए उन्होंने एक शक्तिशाली नौसेना का निर्माण किया था। इसलिए उन्हें भारतीय नौसेना के पिता भी कहा जाता है। वे एक अच्छे सेनानायक के साथ-साथ एक अच्छे कूटनीतिज्ञ भी थे। उन्होंने शुक्राचार्य तथा कौटिल्य को आदर्श मानकर सीधे युद्ध लड़ने की बजाय कूटनीति से बड़े से बड़े शत्रु को मात दी थी। शिवाजी ने 1674 में पश्चिम भारत में मराठा साम्राज्य की स्थापना की थी। छत्रपति की उपाधि दी गई थी। उन्होंने हिंदू पद्धति शासक होते हुए भी सभी धर्मों का सम्मान किया। अप्रैल 1680 में बीमारी के कारण उनका देहांत हो गया। भारत के महान शासकों के रूप में आज भी उन्हें आदरपूर्वक याद किया जाता है। धन्यवाद।